नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Law Guru में। मैं anurag rishi और आज की इस video में हम लोग बात करेंगे लीगल रिसर्च एंड मेथोडोलॉजी के अंदर Techniques of Research के अंदर Survey method of research के बारे में। इससे पहले की videos में हमने बात की थी कि आखिर Techniques of Research होती क्या है और ये कितने तरीके की होती हैं। उनमें हमने देखा था observation method of research, interview method of research, questionnaire method of research, survey method of research, case study method of research and project method of research. और इसी के साथ साथ guys observation method of research, interview method of research and questionnaire method of research के बारे में हम पहले ही video बना चुके हैं, हमने पहले ही video अपलोड कर दी है। अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो जाकर देख सकते हैं। आज की इस video में हम लोग बात करेंगे survey method of research के बारे में। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे video शुरू करते हैं। Survey method of research के अंदर सबसे पहले हम बात करते हैं मीनिंग ऑफ सर्वे की। Guys, the word survey has been derived from two words, sur और sore and veyor, which means over and see respectively. The literal meaning of survey is to see over something from a high place. यानी कि दोस्तों सर्वे जो है वो दो वर्ड से मिलकर बना है। पहला सर या सोर पढ़ सकते हैं उसको, और दूसरा है व्योर, जिसका रिस्पेक्टिवली अगर हम बात करें मतलब बताएं तो सर और सोर का मतलब होता है ओवर और व्योर का मतलब होता है सी। यानी कि किसी चीज़ को सी ओवर करना, उसके बारे में अच्छे से उसकी देखरेख करना, उसके बारे में उसकी चीज़ों को जानकारी निकालना, ये हम कह सकते हैं। तो अगर कोई व्यक्ति या हम लोग किसी चीज़ के बारे में अच्छे से उसकी जानकारी निकालते हैं, अच्छे से ये कह सकते हैं उसके बारे में गो थ्रू करते हैं, उसका डाटा कलेक्ट करते हैं, तो हम कहते हैं उसको survey method of research. हम लोगों ने देखा होगा अपने एरिया में, हमारे एरिया में कभी सर्फ का सर्वे होता है, कभी कुरकुरे वगैरह का सर्वे होता है, कभी कोल्ड ड्रिंक्स का सर्वे होता है, तो कभी बच्चों के डायपर का सर्वे होता है। वो यही पूछते हैं कि कौन सा डायपर अच्छा है या कौन सा कुरकुरे अच्छा है, कौन सी आपने ऐड देखी है, क्या उसका टेस्ट होता है, क्या चीज़ आपको पसंद है, क्या चीज़ नहीं पसंद है। वो क्यों करते हैं? ताकि कि अपने ब्रांड में, ताकि कि अपने प्रोडक्ट में कुछ चेंज करने हो तो चेंज कर सकें, ताकि कि वो लोगों की राय ले सकें कि आखिर उनको किस तरह के जो प्रोडक्ट है वो पसंद आ रहा है, नहीं आ रहा है, या क्या क्या चीज़ें उनको फेस करनी है। तो सर्वे का मतलब क्या है? किसी चीज़ के बारे में कोई भी चीज़ हमें कलेक्ट करना, किसी चीज़ का डाटा हमें कलेक्ट करना, ये होता है survey method of research. अब हम बात करते हैं merits of survey method. There are some merits of this method. पहला, the researcher has the opportunity to have direct contact with the people. Guys, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि survey method में हमें पीपल से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होता है, उनके पास में डायरेक्ट उनसे इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं कि आपको कौन सा प्रोडक्ट पसंद है, नहीं पसंद है, क्या इसमें दिक्कत है, क्या नहीं है। तो इसका मतलब survey method में क्या होता है, जो रिसर्चर होता है उसका डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होता है किससे? पीपल से। दूसरी मेरिट है इसमें, this method has the greater objectivity. Objectivity क्यों है गाइज?
जब हम कांटेक्ट करते हैं डायरेक्ट लोगों से तो भाई साहब ग्रेटर ऑब्जेक्टिविटी इसलिए होती है कि उनके ऑब्जेक्ट के बारे में पता चलता है कि वो और क्या कमियाँ हैं अपने प्रोडक्ट में, क्या कमियाँ हैं किस चीज़ में, किस तरह से हम कमियों को दूर कर सकते हैं, तो उस ऑब्जेक्टिविटी के बारे में हमें पता चलता है। तीसरा पॉइंट है इसमें it has practical aspects. Practical aspects तो है गाइस, जब तक हम प्रैक्टिकल यानी कि फील्ड में उतरेंगे नहीं, जब तक हम ग्राउंड जीरो पे जाएंगे नहीं, तब तक हम कैसे सर्वे कर सकते हैं। ऐसे तो है नहीं ना सिस्टम पे बैठे फटाफट सर्वे निकाल लिया, या अगर सिस्टम पे भी बैठे हैं तो भी तो हमें प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स करने पड़ेंगे, प्रैक्टिकल करना पड़ेगा। विदाउट प्रैक्टिकल तो नहीं है ना, थ्योरिकल नहीं है ना कि हमने पढ़ा और सर्वे हो गया, नहीं। सर्वे करने के लिए हमें पीपल के बीच में जाना पड़ेगा, पीपल से वन टू वन करना पड़ेगा, बाई ऑनलाइन हो सकता है या ऑफलाइन हो सकता है, फिजिकली हो सकता है, बट प्रैक्टिकल एस्पेक्ट तो इसका है। नेक्स्ट है इसमें a deep study can take place in this method. Guys deep study कैसे हो सकती है इस मेथड में? देखिए, किसी भी ऑब्जेक्ट के बारे में, किसी भी प्रोडक्ट के बारे में, किसी भी चीज़ के बारे में, किसी भी आइटम के बारे में हमें अगर सर्वे करना है तो हमें सर्वे के लिए लोगों से बात करनी पड़ेगी, उनके बीच में वन टू वन करना पड़ेगा, उनसे गैदरिंग करनी पड़ेगी। इसका मतलब उस पर्पस के लिए हमें फुल इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी पड़ेगी। क्या सवाल करें, कैसे करें, कैसे हम सामने वाले से जवाब निकलवाएं, इसका मतलब हमें उस चीज़ से रिलेटेड डीप स्टडी करनी पड़ेगी। Next, the researcher has very good contact with a number of people. भाई साहब जितने लोगों के बीच में जाएगा उतने लोगों से उसकी बातचीत बनेगी, सोशल सर्कल जो है उसका बड़ा होगा। अब हम बात करते हैं demerits of survey method. A large amount of money is needed for conducting the survey. भाई जैसा कि हम लोगों को पता है, सर्वे कराने के लिए बहुत सारे लोगों को इकट्ठा करना पड़ेगा, बहुत सारे लोगों को हायर करना पड़ेगा, तो इसके लिए बहुत सारे अमाउंट में जो है वो मनी की लगेगी। नेक्स्ट है it is time consuming process. Time consuming तो है भाई, एक एक घर पे घर पे जाकर सर्वे करना, या अगर हम बात करें किसी, अगर हम ऑनलाइन सर्वे की भी बात करें तो भी अगर एक इंडिविजुअल पर्सन से सर्वे करते हैं तो उस सर्वे में कम से कम दस से पंद्रह मिनट आराम से जाते हैं, तो टाइम कंज्यूमिंग तो है। Next, it has lesser reliability and validity of data collected. Lesser reliability क्यों है गाइस? आज के टाइम पे हम लोग देखते हैं सर्वे वाले आते हैं पर सर्वे प्रॉपर करके नहीं जाते, बस टिक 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 करा और चले जाते हैं। तो हम ये नहीं कह सकते कि जो सर्वे वो लोग करके जा रहे हैं या जिनको हमने सर्वे के लिए भेजा है, जो सर्वे हम लोग कर रहे हैं हो रहा है, वो रिलायबल तरीके से हो भी रहा है या नहीं हो रहा है, तो डाटा जो कलेक्ट हो रहा है वो एक्यूरेट कलेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है। नेक्स्ट है इसमें the response rate is very slow. बिल्कुल रिस्पॉन्स रेट वेरी स्लो क्यों है? क्योंकि जब सवाल हमारे पास में पाँच या दस होंगे, जब टाइम कंज्यूम होगा तो रिस्पॉन्स भी उसमें उसी हिसाब से आएगा लोगों का। तो ये था हमारा survey method of research, जिसमें हमने बात करी इसकी मीनिंग की, इसके मेरिट्स की और डीमेरिट्स की। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट करके इस डाउट को क्लियर कर सकते हैं, या फिर आप लोग चाहें तो हमारे Instagram पे फॉलो करके, फेसबुक पे लाइक करके वहाँ फॉलो करके, या फिर चाहें तो व्हाट्सएप पे डायरेक्ट मैसेज करके भी अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। इस वीडियो के नोट्स का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो आप चाहें तो उस लिंक पर क्लिक करके नोट्स को डाउनलोड भी कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लोगों को एक चीज़ और बताना चाहेंगे, जैसे कि हमारे सारे नोट्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं गाइस। बट होता क्या है कि अगर आप लोगों को हमारा काम पसंद आ रहा है, अगर आप लोगों को लगता है कि हाँ हम लोग मेहनत कर रहे हैं, अगर आप लोगों को लगता है कि आप लोग भी हमें अप्रिशिएट करना चाहते हैं, हमें अपलॉज करना चाहते हैं, थैंक्स करना चाहते हैं, तो हमारी वेबसाइट पर जाकर हमें वहाँ पर अपना कोई भी अमाउंट जो आपको अच्छा लगे वो डोनेट कर सकते हैं। इसी के साथ साथ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद।